आप इस वीडियो में जानेंगे फिट पिलिंग यानि की पैरों की स्किन निकलने के कानों के बारे में पिलिंग फिट पैरों की तोचा से सबंदित एक ऐसी समस्य है जिसमें की पैर और पैरों की तलबों की तोचा धीरे धीरे निकलने लगती है यदि कभी आप मेंसे किसी के साथ कभी यह समस्या हुई होगी तो आपने इसका अनुभव जरूर किया होगा इसलिए आज हम pilling fit के बारे में आपको बिस्तार से जानकारी देने वाले हैं आईए सबसे पहले इस समस्या के बारे में थोड़ा जान लेते हैं आखिर पिलिंग फिट क्या है पिलिंग फिट यानि कि पैरों की स्किन का निकलना इसके कई कारण हो सकते हैं पिलिंग फिट में पैरों की स्किन देखने में ड्राय लगती है यहीं नहीं हो सकता है कि इस कंडिशन में आपकी स्किन कहीं एक तरब से ही निकले या पूरे पैर म या परिशानी हो सकती है कई मामलों में आपके पैरों की केवल स्कीन ही पील होती है लेकिन कुछ मामलों में इसके कुछ अन्या लक्षन भी नजर आ सकते हैं जैसे कि खुजली होना या यलो पैस्टिन्स का विक्सित होना इत्यादी वैसे तो पिलिंग फीट किसी अन्या पर करना चाहिए आईए अब जानते हैं फिट स्किन पिलिंग के मुख्या कानों के बारे में अत्य अधिक पसीना आना बहुत अधिक पसीने से पैरों में अधिक पसीना आता है तो आपको पैरों की अधिक सभाई रखने की जुरूरत और जिसे कि आपके पैरों की तवचा पिलिंग होने से बच सके एक्जिमा के कार्ण फीट पिलिंग एक ऐसा तवचा रोग है जो आपके स्रीर के सभी हिस्सों की तवचा के छिलने खुजली और उसका रूखापन बढ़ा सकता है इसमें आपके पैरों और तल्बों की तवचा भी सामिल है हलंकि एक्ज में पताया गया है यदि आप हमारे चैनल को नए हैं तो हमारे चैनल को सबस्काइब कर लें और साथ ही बैल की आईकॉन बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपको ऐसी और निजानकरिया मिलती रहे चलिए अब बात करते हैं विस्तार से फंगल इनफेक्शन और फिट पिलिं यदि आपके पैरों की स्केन निकल रही हो तो अपने डॉक्टर से जांच करवानी चाहिए फंगल इनफेक्शन के अन्य लक्षन भी हो सकते हैं जैसे कि तोचा पर लाल, स्केली और इची रैसिस, जलन होना, विल स्ट्रिंग इत्यादी अगर आपको लगता है कि आप में पैलिंग फीट की समस्या फंगल इनफेक्शन के कारण है तो आपको फंगस के उपचार के लिए डॉक्टर की सला के बाद एंटी फंगल प्रोड़क्ट्स का इस्तमाल करना चाहिए इसलिए उन चीजों से बचना चाहिए जिसे की फंगल ग्रोथ को बढ़ावा मिलता है ज साथ ही दोबारा होने वाले इनफेक्शन से बचना चाहिए क्योंकि जोतों जुराबों शावर इत्यादी से इनफेक्शन फिर से हो सकता है ऐसे में आपको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि ट्रीट्मेंट के बाद फिर से इनफेक्शन ना हो डिहाइडरेशन के कारण स ज्यादा पानी पीना चाहिए संबर्ण के कान स्किन पिलिंग धूब में जुलसी तवचा छिल सकती है इसलिए जहां आप अपनी पीठ गर्दन कंदे जैसे हिसों पर संक्रीम लगाते हैं वहीं पैरों को भी धूब से सुरक्सा देनी चाहिए स्टैप वाले जूते के कान पि निकल सकती है इसलिए बहुत लंब समया तक इस तरह कि दूटे नहीं पहने चाहिए ड्राइ स्किन के कान पैरों की स्किन निकलना रही सी यानि रुकिश्चकेली और खुजली वाली तवचा, ऐसी तवचा से रोगी को परिशानी हो सकती है और इससे पिलिंग होना सामान्या बात है, कई मामलों में ड्राइ स्किन कई अंडरलाइन मेडिकल कारणों के कारण भी हो सकती है, लेकिन कई लोगों की स्किन प्राक्ति कारणों से भी ड्राइ होती है, इसके अलावा पैरों की ड्राइ स्किन कुछ स्थितियों से भी बत्तर हो सकती है जैसे कि हुमिडिटी का लो होना, ज्यादा गर्म पानी से नहाना, अधिक देर तक धूप में बैठना, स्ट्रेस और स्मोकिंग इत्यादी और हाँ दोसो यदि आप ड्राइ स्किन वर स्किन पिलिंग को दूर करने के घ्रेली उपाओं के बारे में जाना चाते हैं, तो आप इस वीडियो के उपर आईवाल के बटन तता इस वीडियो के निचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दियेगे लिंक पजाकर देख सकते हैं, दोसो उमीद कता हूं की हमारी द्वारा पताएगी जानकारी आपको अच्छी लगी होगी और आप इसका लाब उठाएंगे, और साथ ही इसे अपने जुरूत मंदोसों में शेयर करेंगे, आज के लिए बस इतना ही जल्द मुलाकात होगी, एक ने वीडियो के साथ कि अगर ऑप को अगर को अगर हुगी ड़कि लगार आपको प्याओी एक घावू ढुरूत मंदोस्य।